आप internet में जिसको access कर रहे हो, उसकी public IP, आउट्साइड लोकल भी और आउट्साइड ग्लोबल भी सेगेंड एविर इसमें डायनमिक नैट डायनमिक नैट जो है इसमें static नैट से कुछ चीज़े मिलती हैं और कुछ अलग है स्टाटिक नैट और इसमें इसमें सिमिलारीटी से है स्टाटिक नैट और इसमें एक सिमिलारीटी है कि यहां पे भी जो मैपिंग है वो वन टूवन है मतला जिसने PC's को आप चाथो internet यूज कर पाएं तो इसने ही हमें public IP addresses चाहिए होगा जिसे जना आर पास दो public IP address हैं तो दो ही PC's हैं जो internet access कर पाएं तो जिनका address प्रांसलेट कर पाएं ने लेकिन जो मैपिंग थी कौन सा private IP address किस public IP address में ट्रांसलेट होगा तो मैपिंग स्टैक थी अड्मिस्टेटर ने पहले से डिफाइंड कर रशी है तो यही दो PC's हैं जो internet access कर पाएंगे बागी जो PC's हैं 1.3 से लेके 1.10 तक वो internet access नहीं कर पाएंगे तो दो ही PC हैं जो internet access कर पाएंगे लेकिन वो कौन से 2 PC होंगे यह हमने पहले से define नहीं कर रख तो यहां पर जो policy काम करती है वो है first come first serve पहले आओ पहले पाओ तो यहां पहले पाओ कि जैसे 10 PC हैं वो 1.1 से लेके 1.10 तक तक तो हमने क्या है कि हमने यह पे पूल बना गया पूल मतले एक group मान लो थे DHCPM बनाते हैं पूल addresses का वैसे ही तो हमने पूल बना दिया कि हमारे पास school में 2 public IP address हैं जो किम translation के लिए यूज करेंगे लेकिन हमने mapping नहीं करेंगा तियस private IP को इसमें करेंगा यह mapping हमने नहीं करेंगा यह mapping हमने नहीं करेंगे यह mapping हमने डायनमिकली तो अपने आप करेगा router अब पहला PC जो इंटरनेट पर जाने की रिक्वेस्ट बेज़ेगा, फिर्स PC, तो PC कोई भी उजखता है, तो 1.1 भी उजखता है, 1.5 भी उजखता है, 1.10 भी कोई भी उजखता है, उसने जब रिक्वेस्ट भेजी तो रौटर में ये देगा कि मेरे पास जो पूल है, उसमे पूल में कितने अड्रेस होचे एक, अब जो दूसरा PC रिक्वेस्ट बेज़ेगा, मालो दूसरा PC था 1.10 ठीक, उसने रिक्वेस्ट भेजी, राउटर ने फिर से देखा कितने अड्रेस बचे हैं, फूल में एक बचा था, उसने उसको असाइन कर दिया, और दूसरा PC 1.10 उसने भी इंटरनेट अक्सेस करना शुरू कर लिया, तो दो PC's थे, जुनों रिक्वेस्ट भेजी, हमारे बास, दो ही पुब्लिक IP अड्रस से दोनों असाइन हो गया, दोनों पैनेट चलने लगा, अब अगर कोई तीसरा PC रिक्वेस्ट भेजता है, मालने को 1.1 ने रिक् तो PC इंटरनेट अक्सेस नहीं करता है, तो दो पुब्लिक IP अड्रस से दो ही PC इंटरनेट अक्सेस कर पाएंगे, लेकिन वो दो PC कोई भी हो सकता है, जो पहले दो PC से उनको अक्सेस मिलगी, अगर पहला PC 1.5 की जगा 1.1 होता तो उसके अक्सेस मिल जाती, या दूसरा होत लेकिन अगर दोनों अड्रस यूज हो रहे हैं तो नहीं मिलेंगे, उसमें फिर यह भी होता है कि, बल्ला ऐसा नहीं है कि दो PC इंटरनेट चलने लेना तो बास्टी को इंटरन अक्सेस मिलेगे, अब उसमें यह उसकता है कि जैसे 1.5 PC जो भी यूजर यूजर उसने अपन अगाम कर लिया, नेट अक्सेस ने बंद कर दी, लेकिन इसकी मैपिंग तौह बनी हुई है, कि अडर्स इसको असाइन है, तौह पे राउटर का आप आइडल टाइम टाइम आउट जो सेट कर सकते हो, कि मतलग इस प्राइवट आइपी से अगर से 5, 10, 15 या ए 1 गंटे तब कोई ट्रैफिक नहीं आता है, तो इसकी मैपिंग अटाइगा, तो 1.5 पे जो यूजर था मालनो उसने ब्राउजर ब्राउजर बंद कर दिया, इंटरने अक्सेस करना बंद कर दिया, और हमने आइडल टाम आउट जो 10 मिनेट कर रखा था, तो 10 मिनेट तक जब उस PC से इसमें भी क्या है, इसमें भी जो मैपिंग से हो, 1-2-1 है, दो पबलिक IP हैं, तो दो ही PC सामलताइनसली इंटरनेट अक्सेस कर सकते हैं, लेकिन वो दो PC कोई भी हो सकते हैं, तो इसमें तीसरा इंप्लिमेंटेशन है मेर पास, नाट ओवरलोडिंग या इसमें, पोड अड ओड्राण्सलेशन या पाड भी कहता है, अभी को लेकी अगुड जो इसमें पोड़ा था इसमें प्रिश्चेस की connection मे जो की उज होता है, ट्रांस्पोर्ड लेर वे है, अगर एक PC से हम कहें कि, एक PC वह सबत करो कि 10 कनेक्शन बने, एक PC पे 10 कनेक्शन है, तो ये जो 10 कनेक्शन बने हैं, इन 10 कनेक्शन पे, जो सोर्स और डेस्टिनेशन पोर्ट नंबर है, उसके लिम क्या गया दखता है, ज़र इन्टरनेट एक्स्प्लोरर या मोजिला पायरपक्स ब्राउजर कोला, उसको उसमें 10 अलग-अलग वेबसाइट्स खोल लिंग, एक का, अना, दस कनेक्शन बनेंगे, ठीक है, अब इन 10 कनेक्शन में, एक तो सोर्स और IP अड्रस होगा, और देस्टिनेशन आईप अड्रस साँ या चुपर आईप होगा ार ne गारा होगा, और खलक होगा, क्योंकि वेबसाइट इसम पर अग्से कर रहा हैas, तो सभी में जो अग्सें देस्टिनेशन पोड नमबर को कितना होगा, 80, सभी में 80 होगा और सोर्स कोट नंबर की वेलू किस रेंज में होती है इस में से कोई भी एक रेंडम नंबर उठा की यूज कर लेता है अपने हाँ बस एक इसका ध्यान रखता है किस बात का तो जो कोट नंबर यूज करने जा रहा है तो पहले से किसी connection पर यूज ना हो रहा है हमने का कि अगर हमने 10 connection open किये तो सभी में डेस्टिनेशन कोट नंबर हो तो सेम होगा 80 लेकिन सभी में सोर्स कोट नंबर अलग होगा अगर हम कहें कि पहले connection के सोर्स कोट नंबर साथ 2001 तो दूसरे पर होगा 2002 तूसरे पर 2003 अलग-अलग होगा अगर 10 लूज अलग-अलग connection को उनके सोर्स कोट नंबर से डिप्रेंशियेट कर सकते हैं अब PC से 10 connection बने तो उन 10 connection के साथ में क्या है कि उन सभी का सोर्स कोट नंबर अलग होगा ऐसा ही तो मालग-अलग connection का डेट अपहचान पाते हैं जो सोर्स पोट नंबर पहीं। रही है। अब सफोस करो कि दो PC है दो अलग अलग PC है जोनों के 10 कनेक्शन नहीं, महालों के 2 PC's पे एक एक कनेक्शन इह हम उपन किये हम पहले PC's से Google एक्सेस कर रहे तो दूसरे से भी महालों Google कर रहे या नहीं भी Google नहीं कर रहा है तो दूसरा कर रहा है तो दूनों PC से जो request जाएगी दोनों के destination code number होगा ITTL और source code number सेम होगा की अलग होगा कैसे दो पीस दो अलग-अलग PC होगा क्योंकि दोनों PC क्या करेंगा दोनों PC से लेकर 65535 के विश्मो को यह भी एक random number यूज कर सकते बस उतने क्या होना चाहिए को पहले सी यूज ना हो रहा हूँ पहले PC ने अब उसका पहले ही connection है उसने एक random number यूज करेंगा मालो 2001 पहले सी यूज करेंगा रहा दूसरे PC ने भी random number यूज करेंगा अब उसमें दोनों possibilities हो हो सकता है कि वह 2001 ही generate हो और हो सकता है कि उससे कुछ अलग generate हो अब आज़ी हो यूज करेंगा जार्यक्ति ने किशनेर्हता है चाहिए तो कितना सेम है अलग generate हो तो अलग generate हो हो तो तो तरहाटी सीनेरियो आज़ए हो 3 connection from 3 PC बलाब एक ही server पे 3 अलग-अलग PC से connection बने और पहला हो सकता है कि एक server पे एक ही PC से connection बने लेकिन 3 connection बने पहले case में हमने का है कि पहला PC था 1.1 दूसरा था 1.2 दूसरा था 1.3 इतने source आई भी डाले हम अपनी port number 1024 दूसरा था डाला तो हो सकता है ये भी 1024 रिजनरेट कर रहे destination सब में सेम रहेगा destination के IP 171 port 808080 लेकिन source port number सेम भी हो सकता है different भी हो सकता है और इस case में destination IP तीनो cases में सेम destination port number सेम source IP तीनो cases में सेम लेकिन source port number हमेशा अलग होंगे अलग होंगे अलग होंगे अलग होंगे अलग होंगे अलग होंगे इससे पहले हमने जो अभी दो देखें इंप्लिमेंटेशन नाट के उसमें कियाद है कि हम एक private IP को एक public IP में ट्रांसलेट करके तो कोई confusion नहीं था confusion क्यों नहीं था जैसे PC 1-3 वो ट्रांसलेट होंगे 200.1.1.1 PC 2-3 वो ट्रांसलेट होंगे 200.1.1.2 अब जब रिटर्ण ट्रैफिक आता है वापसी में अगर वापसी में 10.1.1.2 में translate रहे हैं लेकिन जब हम यह कहें कि हम एक ही IP address multiple PCS के लिए share रहे हैं बढ़ा हमाराबस public address एक ही है लेकिन private IP addresses कही सार है तो translation में confusion आएगा किस तरह की confusion? मालों के 2 PC है 10.1.1 और 10.1.1.2 यह 2 PC हैं लेकिन public IP में बढ़ाबस 2 नहीं है 200.1.1.1 तो दोनों PC से जो ट्रैफिक आ रहा है वो एक ही public IP में ट्रांसलेट होता है ट्रैफिक चाहे 1.1 से रहा है चाहे 1.2 से रहा है यह दोनों प्राइवेट आईपी जो है ट्रांसलेट हो रही है 200.1.1.1 में अब जब रिटें ट्रैफिक आ रहा है यह दोनों ही केसे में जो वाप्सी में ट्रैफिक आ रहा है किस देस्किनेशन आईपी के लिए आ रहा है 200.1.1.1 के लिए अब राउटर को यह से पता चलेगा कि इस एड्रस को में 10.1.1 में ट्रांसलेट करो हो कि 10.1.1.2 में यह कन्फूजिन हो तो इसलिए राउटर यहां पे क्या गरता है आईपी अड्रस के साथ साथ port नंबर यूज़ कर लेता है यहां पे सपोस करो इस बीच वाले को भी खुड़ी दर के लिए हम एक दोर करता है माले दिक दो पीज ही है 10.1.1.1 10.1.1.3 और यह दोनों जरूर इन यह अलग भी करता है तो पहले का आईपी अड्रस यह port नंबर इसने 1024 जनरेट किया दूसरे का आईपी यह port नंबर 103 जनरेट किया जब यह अड्रस ट्रांसलेट हो रहा है तो आपे कह रहे हैं कि यह IP अड्रस के साथ port नंबर भी ट्रांसलेट होगे तो यह जो IP थी यह ट्रांसलेट होगे 201.1.2 में एक ही है अड्रेट पास और यह जो IP थी यह भी ट्रांसलेट ही 200.1.1.2 में ठीक port नंबर 1024 था 1024 में ट्रांसलेट होगे 1033 था अब यह जो नहीं चेंज कर दिया लकिन कोई ज़रूरी नहीं है हम इसको यह पे 1033 थी रख सकते हैं हमाल यह से की 1033 थी ठीक और destination IP वह रहेगी destination port नंबर यहां पे 80 हो यहां पे 50 है पहली request गई ही पहली request पे IP 201.1.2 बहुला दोगा यहां पे यह रखे mapping के mapping रखे की source IP 10.1.1.1 source port number 1024 इसको मैंने translate के 200 इस IP में port number 1024 source IP address 1.3 port number 1033 इसको मैंने IP तो same translate के port number बजल गया यह 1024 में translate हुआ था इसको माल लेके 1023 1023 में translate होगा 1023 माल लेके ठीक इसने भेज़ देटा अब जब यहां से data गया router के से mapping है अब जब return traffic आएगा server से तो अभी जो traffic जा रहा है source port number 24 है destination 80 source IP है जब return traffic आएगा source IP 170 source port number 80 हो जाएगा destination IP 200 वाली हो जाएगी और destination port number 1024 जब return traffic आएगा router यह table लेके router देखें IP कितनी है port number कितना है 1024 अब इन तीनों इंट्रीज में 1024 यहां है तो इसना मतला यह जो traffic है यह किस में translate करूँ में 10111 में translate करूँ में port number 1024 में लेकिन अगर रिटेन ट्राफिक आएगा port number source IP यह है destination IP अगें same है लेकिन port number 1033 है ठीक है एंट्री चेक करें